Dear student, I have just presented in part 3 of the chapter Component of Hood. Yes, my student, हम लोग पिछले क्लास, जो Component of Hood का part 2 था, उसमें जहां हमारा हमारी बात खत्म हुई थी, उसको मैं फिर से आपको एक बार स्क्रीन पर दिखा दना चाहता हूँ. हम लोग यहीं तक पढ़ते हुआ थे और मैं आपको बता रहा था कि किस विटामिन्स की कमी से कौन कौन से रोग हमें होते हैं और आपने उसको स्क्रीन पर दिखा था, एक बार फिर से मैं आपको दिखा रहा हूँ और चलिए मैं आपको इसके आगे की बात अब बताता हूँ हम लोग यह भी देख चुके हैं कि कौन कौन से वोजन फूड हमें लेने से डिफरेंट टाइम के विटामिन्स की प्राप्ति होती है और विटामिन्स का हमारे सरीर में क्या रॉल है उसके बाद बाड़ी आती है मिनरल्स की यानि कि हिंदी मेडियम में इसको हम खनीज भी करते हैं तो देखें मिनरल्स जो है उसका हमारे सरीर में क्या रॉल है क्यों जलूरी है तो हम लोग ने अभी चर्चा किया कि हमारे सरीर को कार्बोहेड़िट चाहिए फिर हमारे सरीर को प्रोटीन चाहिए और फिर हमारे सरी सरीर को डिफ्रेंटट टाइब के फ्रूट बगड़ा हम खाते हैं मिलग फिश खाते हैं तो उसे डिफ्रेंट टाइब के विटल इसमें से तो यह सभी तीनों तभी अच्छी तरह से काम कर पाते हैं प्रोपर कर पाते हैं अगर हमारे सरीर में मिनरंस की मात्रा भी उचित हो तो भ्वाई वो मिनरंस कौन-कौन से चीज़ है मैं उनका नाम कुछ आप को बता देता हूं जैसे कुछ वैसे भुझ्यe- पदार्त है फुड मेटेरियल्स है जिसे हम खाते है तो उसमें iron की मात्रा रहती है मैं आपको बदाऊँगा कि concept food items हैं जिसमें iron होता है तो यह iron जो है आपका minerals करके example है फिर calcium fast photos iodine, sodium, etc यह सब minerals के examples हैं तो minerals क्या करता है आप जितने भी food लेते हैं और उससे carbohydrate और protein और vitamins मिलते हैं इन सब को proper work करने में मदद करता है यानिक उनको support करता है in English you can write this as some substances are required for normal functioning in the body and they are called minerals clear there are many types of minerals for example iron calcium phosphorus iodine sodium potassium and fluorine and now we will discuss what is the role of minerals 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 helps in the proper utilization of other nutrients in our body clear investment अब हम चर्चा करते हैं कि यह जितने टाइब के minerals हैं उनके sources क्या हैं क्या क्या खाएंगे तो हमें यह minerals भी लेगा तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं iron वो कौन से खुड है जिसे हम लेगे तो हमें iron मिलेगा तो उसमें आप कर आजाता है eggs और फिर spine egg पालक जिसको आप करते हैं वो उसमें minerals भरपूर होता है आपे वो खाना चाहिए फिर jar बाजरा ground nut भी आता है उसमें और green vegetable एक चीज़ आप याद रखेंगे इस्वेंट यह जो मैं green vegetables का भी नाम लिया ना यह एक ऐसा नाम है जो different type के minerals में काम आता है मैंने अभी जैसे आपको बताया कि अगर हम green vegetable लेते हैं तो उसमें iron की मात्रा है अगर आपसे phosphorus का calcium का source पुछा जाता है तो एक green vegetable तो ज़रूर ही याद रखा नहीं तीनों में बोल दीजेगा एक नाम तीन काम चलिए आगे बढ़ते हैं calcium क्या क्या खाने से में calcium मिलता है calcium से भरगपूर फूट कौन कौन से है तो milk है उसमें और milk product milk product मता बहुत सारे जो milk से बने हुए जितने भी चीज है वो सब milk product कहे जाएंगे उन सब में भी calcium भरगपूर मात्रा में पाया जाता है और उसके बाद म मीट आ जाएगा उसमें फीस आ जाएगा और अभी मैंने बताया एक green vegetable इसमें जोड़ दीजें clear अब हम चर्चा करते हैं phosphorus कौन-कौन से भोजान हम खाएंगे तो हमें phosphorus मिलता है तो phosphorus के लिए milk फीस और meat और green vegetable जोड़ दीजें इसमें clear आते हैं iodine की तरफ भाई iodine के बारे में आप सभी जानते होंगे कि एक iodide salt होता है बारकेट में मिलता है बारबाटी यह पर एड़ भी आता है तो उसके पुर्ति के लिए हमें iodide salt जो हमेसा अपने भोजन में थोड़ी सी मात्रा में हो जाता है तो भाई iodine को पुड़ा करने के लिए हमें iodide salt रोज भोजन में लेना चाहिए और फीस अगर हम खाते हैं तो उसमें भी iodine की मात्रा होती है और seafood यानि कि समंद्र में पाए जान वाले जितने भी समंद्र से निकलते हैं हमारे भोजित्पदार समंद्री मचलिया अगरा इतने भी चीज़ा है उनमें जो है हमें हमें iodine मिलने को उसकी मात्रा उसमें होती है और फिर sodium और potassium की चर्चा करते हैं sodium के लिए तो हम common salt फिर milk और vegetables खाएंगे और chlorine जो है उसकी मात्रा water मिल पाए जाती है क्लियर इस्प्रेंट आगे बढ़ें आगे बढ़ते हम फैट्स की तरफ अब हमें देखना है कि जो फैट्स है साइंस में एक संटेंस क्यूंकि आप अभी छोटे क्लास में हैं आपको तो ज्यादा कुछ कहना चाहिए लेकिन क्योंकि यह साइंस क्लास है तो आपको हर टॉपिक पर कुछ ने कुछ से साइंस से जरूरी बातों को जरूर कहना है कि फैट्स क्या है जैसे मैं एक दो संटेंस में बता रहा हूं तो आप फैट्स को डिपैंड कर देए फैट्स के बारे में कुछ बताने के लिए आप करें यानि कि fats जो होते हैं carbon, hydrogen, oxygen नाम के elements तथा fatty acid और glycerol से पिलकर बने होते हैं Fats का क्या काम है वही Our body stores the excess energy in the form of fat So fats are called energy bank also हमारे सरीव में different type के भोजन को लेने से जो energy मिलता है और वो energy अगर जरुवत से ज्यादा store होता है तो उस excess energy को हमारा body क्या करता है Fats के रूप में उसको store कर देता है यानि कि हम लोग यह समझ रहे हैं जो fats होता है energy का store room है ठीक है ना और जब energy को store करता है तो इसलिए हम उसको क्या कहेंगे Energy bank के नाम से भी उसे हम जानते हैं अब ते लिए fats का रोल क्या है Fats का रोल है कि यह हमारे सरीर के temperature को गर्मी को बनाय रखता है इसलिए ठंडे के दिनों में आप देखिएगा बहुत सा oily food करा लोग खाते हैं और अपने सरीर पर भी हम लोग आयल अपलाई करते हैं ताकि गर्माहट बनी रहे तो यह क्या करता है यह हमारे सरीर से लोग नंबर को रोल इसका क्या है इटS more energy than carbohydrate आप पर chemical process यह हमारे सरीर को तो कार्बो हाइड्रेट से भी एक केमिकल प्रोसेस के द्वार बाद बहुत अधिक मात्रा में इनर्जी देता है, यानि कि कार्बो हाइड्रेट को सबसे अधिक इनर्जी का सोर्स मना जाता है, लेकिन जो फैट्स होता है न, उससे भी अधिक मात्रा में इनर्जी और फिर मेटा जाएगा एक सट्राइब सेदिया क्लियर आगे परते हैं वाटर क्या है भई तो वाटर तो इसा वाटर के बिना हम जी ही नहीं सकते हैं, कोई काम हो नहीं सकता है, लेकिन साइंस के रूप में क्या कहेंगे हैं, वाटर इस कमपोस्ट अफ हाइड्रोजन एंड ऑक्सिजन, इडिज इसेंशियल फोर दिलाइफ तु सर्वाइफ, लाइफ इस नोट पॉसिबल विदाउट वा उसका शरीर के अंदर सभी भागों पर उसका ट्रांस्पोर्टेशन करता है, यानि कि अवागों करने में मदद करता है, नमबर तु क्या इसका रॉल है भी, इट हेल्स इन दा एक्सरेशन आप दी बोडी वेस्ट, हमारे बोडी के जितने भी वेस्ट हैं, जैसे के स्वीट पसीना, इवडीन बगराब, उसको ये डिस्चार्ज करने में मदद करता है, और नमबर तर्ड इसका रॉल ये है, इट मैंटेंस दा बोडी टेमप्रेचर, हमारे सरीर के टेमप्रेचर को भी ये मैंटें करता है, और चलिए अब यही पड़ एक तुरंग छोटे सा इक्ष इसका रॉल ये है, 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 इसका रॉल ये